सिविल सेवा की तैयारी करने वाले सभी अभ्यर्थियों को मेरा नमस्कार। मेरा नाम सुनील कुमार सिंह है और मैं अभिव्यक्ति सिविल सर्विसेज पाक्षिक पत्रिका का संपादक एवं लेखक हूं। और इसके अलावा मैं abhivyakti IAS क्लासेस मुखर्जी नगर दिल्ली का डायरेक्टर हूं और पिछले लगभग चार वर्षों से मैं ias का यह कोचिंग संस्थान चला रहा हूं। प्रिय अभ्यर्थियों, आज मैं अभिव्यक्ति के स्टूडियो के माध्यम से आप सबके समक्ष ऑनलाइन उपस्थित हूं और कि मैं उसके माध्यम से देश के दूर दराज ग्रामीण क्षेत्रों में बैठे हुए या छोटे शहरों में जो दिल्ली किन्हीं कारणवश नहीं आ पाते हैं, उन सबको सिविल सेवा की एक बेहतर तैयारी कराना चाहता हूं। लेकिन किसी भी प्रकार की जो रणनीति है upsc की या upsc के पाठ्यक्रम पर बातचीत करने से पहले मैं चाहता हूं कि सबसे पहले अपना मैं आप लोगों को एक विस्तृत परिचय दूं, जिससे कि मेरे और आपके बीच में एक विश्वसनीयता का संबंध स्थापित हो सके। तो सबसे पहले मैं अपना विस्तार से परिचय देना चाहूँगा कि मैंने लगभग 10 वर्ष ias परीक्षा की तैयारी की और मैंने कई मेंस लिखे और मैं मैंने इंटरव्यू दिया, मैं इंटरव्यू तक पहुंचा, परंतु अंततः मैं इस प्रक्रिया में अंतिम रूप से उत्तीर्ण नहीं हो सका। तत्पश्चात मैंने ias परीक्षा की तैयारी कराने का एक उद्देश्य लिया कि जो मेरा अनुभव है, चूंकि मैं बहुत अच्छे से अनुभव कर पा रहा था कि आखिर मैं क्यों फेल हुआ, तो जो मेरा अनुभव था उस अनुभव के आधार पर मैंने ias परीक्षा की तैयारी कराने का निर्णय लिया और सन 2012 में अभिव्यक्ति सिविल सर्विसेज पाक्षिक पत्रिका का संपादन किया, जिसे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। यह पत्रिका आप सब में काफी लोकप्रिय हुई प्रारंभ से ही। इसके पश्चात upsc ने वर्ष 2013 में जो पूरा पाठ्यक्रम है वो बिल्कुल बदल दिया और सामान्य अध्ययन के अब चार पेपर आना स्टार्ट हो गए, प्रश्न पत्र एक, दो, तीन एवं चार। इसके पश्चात जीएस का जब महत्व बढ़ा तो मैंने अपनी पत्रिका का स्वरूप बदला और पूरी पत्रिका करंट अफेयर्स के सभी खंडों को अपने आप में समाहित करते हुए पेपर वन, पेपर टू, पेपर थ्री और पेपर फोर की प्रक्रिया में आने लगी। और आप विश्वास करें कि ये हिंदुस्तान की पहली पत्रिका थी जिसमें इस प्रकार के पैटर्न को अपनाया गया, जिसे आप लोगों ने हाथों हाथ लिया और अत्यंत सराहा। तत्पश्चात इस पत्रिका में मैंने करंट अफेयर्स को प्रश्न एवं उत्तर प्रारूप में देना प्रारंभ किया, जिसके कारण से हिंदी भाषी जो अभ्यर्थी हैं, जो मुख्य परीक्षा लिख रहे थे, उन्हें अत्यंत ही सहायता और सहूलियत प्राप्त हुई। इसके पश्चात नीतिशास्त्र एक विषय था जिसमें कहीं न कहीं पुस्तकों की कमी थी। मैंने वर्ष 2013 में नीतिशास्त्र सत्यनिष्ठा एवं अभिरुचि पुस्तक लिखी, जो आप लोगों के बीच में काफी सराही गई। हालांकि उसके बाद मैं उसका कोई नवीन संस्करण अपनी व्यस्तताओं के कारण निकाल नहीं पाया।
और उस पर काम चल रहा है, जल्द ही वो प्रकाशित होगी। वर्ष 2014 में मैंने abhivyakti IAS क्लासेस की नींव रखी और मैंने प्रारंभ में करंट अफेयर्स और निबंध तथा नीति शास्त्र को एक बिल्कुल ही एक नए ढंग से पढ़ाने की प्रक्रिया को प्रारंभ किया। मैंने निबंध एवं नीति शास्त्र को 500 अंकों की एक संयुक्त रणनीति के रूप में डेवलप करने का प्रयास किया, जो अत्यंत ही सराहा गया। आप सबका मैं इस बात के लिए आभारी हूँ। और मेरे संस्थान से सफलता का ट्रैक अच्छा रहा अभी तक इतने अल्प समय में। आप देख सकते हैं कि हमारी सफलता का ट्रैक रिकॉर्ड क्या है। आप देख सकते हैं कि हमारे निबंध और नीति शास्त्र में जो बच्चों को मार्क्स मिले हैं वो किस स्तर के हैं। तत्पश्चात विस्तार से बताने का एकमात्र उद्देश्य है मेरा कि मेरे और आपके मध्य में एक विश्वसनीयता का संबंध स्थापित हो। विश्वसनीयता किस लिए? क्योंकि जो मेंटोर है, जो आपके सामने सिविल सेवा की पूरी रणनीति लेकर के आएगा, आपको बिल्कुल पता होना चाहिए, वो एकदम बिल्कुल आपको एक एक चीज का पता होना चाहिए कि वो उसका स्तर क्या है, वो कहाँ तक आपको आपके मार्ग तक ले जा सकता है। तो मैंने इसी उद्देश्य के तहत आप सबको अपने बारे में डिटेल से बताया। अमेरिकी चिंतक बेंजामिन फ्रैंकलिन साहब ने कहा भी है कि surround yourself with the doers, believers, achievers, dreamers, thinkers and then see what happens. कि आप अपने इर्द गिर्द जो करने वाले लोग हो, जो विश्वास करने वाले लोग हों, जो स्वप्न देखने वाले लोग हों, जो अच्छा सोचने वाले लोग हों, जो नवाचारी ढंग से, इनोवेटिव ढंग से सोचने वाले लोग हों, उनको आप अपने आसपास रखें तो आप देखें परिवर्तन निस्संदेह दिखाई देगा। तो मैंने अपने बारे में विस्तार से इसीलिए बताया कि जिससे आपके और मेरे मध्य एक बेहतर संबंध की स्थापना हो सके, जो वाकई में गुरु शिष्य की परंपरा को कहीं ना कहीं अनुपालित करता हो, उसका अनुपालन होता हो। क्योंकि गुरु शिष्य की परंपरा के बगैर कहीं ना कहीं सफलता में एक बहुत बड़ा व्यवधान रह जाएगा, क्योंकि जहां विश्वास नहीं वहां कहीं ना कहीं सफलता की एक बहुत बड़ी सीमा बनी रहेगी। और हम हिंदी माध्यम के अभ्यर्थी इसको बहुत बेहतर ढंग से महसूस कर सकते हैं कि सन 2013 से लगातार रिजल्ट हिंदी माध्यम का डिक्रीज होता चला जा रहा है, जबकि कंटेंट बढ़ते चले जा रहे हैं। आप इस विरोधाभास को कैसे देखेंगे? हमें इस विरोधाभास से ऊपर निकलना है और अब हिंदी माध्यम में पहली रैंक लगानी है। आखिर ये कैसे संभव होगा? और ना सिर्फ पहली रैंक लगानी है, अपितु हमें अंडर 50 25 आना है और 100 में तो 50 हमें चाहिए चाहिए। कैसे हो पाएगा? ये तभी हो पाएगा जब करने वाला कहीं ना कहीं ट्रांसपेरेंट होगा, उसके बारे में सारी जानकारी आपको पता होगी कि वाकई में उसका पूरा जीवन सिविल सेवा में ही लगा हुआ।
और अंत में मैं अपनी बात, अभी हाल ही में मैंने एक मूवी देखी सीक्रेट, उसके सारांश के साथ समाप्त करना चाहूंगा, उसके निष्कर्ष के साथ समाप्त करना चाहूंगा। उस मूवी की थीम है कि already see yourself as a winner. आप अपने आप को एक विजेता के रूप में देखो। हम लोग कहीं ना कहीं हिंदी माध्यम में कहीं ना कहीं एक डर है कि हम टॉप नहीं कर सकते, पहली रैंक नहीं लगा सकते, एक भय है। अब वो भय क्यों है वो चर्चा का विषय है, लेकिन हमें उस भय से निकलना होगा, हमें सोचना होगा। आपको हमेशा इस चीज के बारे में सोचना होगा, already see yourself as a winner. हमेशा सोचें कि पहली रैंक तो मेरी ही लगने वाली, कोई रोकेगा नहीं, क्योंकि upsc कुछ भी पूछता है, कोई भी प्रश्न आता है, चाहे paper one, paper two, paper three, paper four, ऐसे या आपका ऑप्शनल किससे होता है? हमारे इसी सिस्टम से होता है ना। किससे होता है? व्यक्ति से, हमसे। हमने समाज बनाया, समाज से, समाज के विभिन्न पहलुओं से, फिर इन्हीं समाज के लोगों ने, हम ही लोगों ने मिलकर के राजनीति बनाई, हम ही लोग उसके भागीदार बने। राजनीति ने हम ही लोगों में से लेकर के पूरी प्रशासनिक संरचना बनाई। हमारा ही कृषि है, हमारा ही उद्योग है, हमारा ही सेवा है, हमारी ही बैंकिंग है, फाइनेंशियल सिस्टम हमारा ही है, हमारे ही देश का, प्रौद्योगिकी हमारी है, तकनीकी हमारी है, अंतर्राष्ट्रीय संबंध हम बनाते हैं। तो आखिर ऐसा क्या upsc पूछता है जो हमें डरने की आवश्यकता है? डरना नहीं, हमें हमें ये फील करना है कि पहली रैंक upsc में हमारी लगेगी और कैसे लगेगी वो आगे के वीडियोस में रणनीतिक चर्चा में आप क्रमशः मेरा देखेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।